मोंग की दाल के इडली बनाने के लिए आपको सबसे ज़रूरी है मोंग की दाल बिना चिकल वाली हम लोग ने लिए आप भी ले सकते हो दो तीन गंटे भिगो लो उसको उसका जादू दिखा के पीस लो ठीक है और उसमें लोग मिलाएंगे गाजर चुकंदर बीट रूट मत नमक डाल लेंगे ठीक है और जो भी आपको सब्जी लग रही है जो स्टीम करके आप खा सकते हो मस डाल लेने का ठीक है और उसको अच्छे से मिक्स कर लेने आगा पानी मिला लो थोड़ा सा ताकि उसकी जो ठीकनेस है वो इडली के बैटर जैसी हो जाए आप लोग को पता है कि कृतनी ठीक नज रखनी चाहिए इसके बारे में बताना का कोई मतला भी नहीं है ठीक है बस हम लोग इसमें थोड़ा से क्या गरेंगे थोड़ा से इनो मिला लेंगे इनो मिला लेंगे तो इसके लिए अब हम लोग इनो मिला लेंगे तो पिश्डी बार किया मैंने जल बढ़ा गी है बेसिकली घी में रइड़ डाल लिए हींग डाल दी थोड़ सा और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे ठीक है सब कुछ थोड़ा-थोड़ा आप लोगो पता है सब कुछ स्वाधानूसर चल रहा है यहाँ पे तोई अपना कोई कॉइंटिटी मेजर करके कि ना नहीं है तो को फोट CMS कर लीगे और उड़ा करने के बाद जो हमारा पेस्ट रेडी है जो है उसको पांदस मिट के लिए मने रख़ा हुआ है तो उसके बाद हम लोग डाल देंगे तड़का उसमें और फिर अच्छे से मिला लेंगे। तो तीन बार मिलाने के बाद आप हमारा पेस्ट रेड़ी है। तो यह पेस्ट को अब मद लोग कुदिछ क YOUR से इड्ली बना रहे थैं। अब इड्ली का साँचा चाहिए निदिया SHT अब करा हूं भी बोलेंगे, मुझे नहीं पता क्या बोलेंगे उसको, उसको थोड़ा थोड़ा पेस डालने ने के अबाद फिर आप लो को पता है, जो स्टीम करने के लिए उसका भगोनी जैसा रखते हैं, बड़ा सा उसमें रख देंगे, इडली बनके निकलेगी, उसके आगे का आपको